नमस्कार दोस्तों, मैं आ गया हूँ मेरे डेस्कटॉप स्क्रीन पर। और पहले d major scale को आपको एक समझ लेना चाहिए कि d major scale होता क्या है। मैं स्केल के डिटेलिंग के ऊपर <clears throat> अभी नहीं जाऊंगा, मैं जाऊंगा सिर्फ d major scale के बेसिक्स जो नोट्स होते हैं, जो सात नोट्स लगते हैं यहाँ पर, वो नोट्स क्या क्या है, उसके ऊपर कौन सा कौन सा कॉर्ड लगता है, कहाँ कहाँ लगा सकते हैं कॉर्ड को, और उसका रिलेटिव जो माइनर होता है वो क्या होता है, वो सब आज हम डिस्कस करेंगे। देखिए यहाँ पर आप लोगों को जो पहले समझ में लेना चाहिए, देखिए यहाँ पर one two three four five six seven, सात नोट यहाँ पर दिया गया है। d major scale यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर d major scale लिखा हुआ है और यहाँ पर पूरा सात नोट यहाँ पर दिखाया गया है। जो सात नोट है, ये सात नोट कौन सा कौन सा है? एक है D, E, F sharp, G, A, B and C sharp. मतलब d major scale में आप लोगों को सिर्फ दो नोट्स को शार्प लगाना पड़ेगा, एक होता है एफ शार्प और एक होता है सी शार्प। मतलब d major scale में थर्ड नोट और सिक्स्थ सेवेंथ नोट आपका शार्प लगेगा। D, E, F sharp, G, A, B, C, ये इसका नोट्स हो गया। जो सात जो सुर है वो सुर को इस तरह से बांटा गया है। और यहाँ पर जो कॉर्ड्स लगेगा वो कॉर्ड्स है, तीनों कॉर्ड्स इसमें लगता है। एक है आपका d major chords, आप यहाँ यहाँ पर आपका यूज़ में आएगा, ए मेजर कॉर्ड यूज़ में आएगा और जी मेजर कॉर्ड इसको इसका यूज़ में आएगा। मतलब d major scale के ऊपर अगर कुछ भी हम melody क्रिएट करना चाहेंगे तो इसमें जो बेसिक तीन तीनों कॉर्ड यूज़ होगा वो है D major, A major and G major. और <clears throat> इसका जो रिलेटिव माइनर है वो रिलेटिव माइनर, इसका जो रिलेटिव माइनर है मतलब d major scale के ऊपर अगर कोई माइनर कॉर्ड यूज़ में, जो जिस माइनर कॉर्ड को हम यूज़ में लेंगे वो माइनर कॉर्ड का नाम है बी माइनर। मतलब ये तीन कॉर्ड तो लगेगा ही, डी, ए और जी, इसके साथ जो माइनर कॉर्ड इसमें आएगा वो है बी माइनर। और बी माइनर का जो सपोर्टिंग कॉर्ड है वो है बी माइनर, ई माइनर और एफ शार्प माइनर। ये तीनों कॉर्ड भी हम कहीं पर भी यूज़ हो सकता है, ये डिपेंड करेगा गाने के मूड के ऊपर, melody का मूड के ऊपर कि वो कहाँ कौन सा कौन सा कॉर्ड वहाँ पर डिमांड कर रहा है। वो धीरे धीरे दोस्तों आपका हैबिट में आ जाएगा, आपका कान रेडी हो जाएगा जब कौन सा कॉर्ड वहाँ पर चाहिए, आप खुद से कॉर्ड को लगा सकते हैं। तो <clears throat> आपने देख लिया, ये था बेसिक सा आ, ये था पूरा बेसिक एकदम d major scale का। तो तीनों चीज़ आपको याद में रखना है। पहला नंबर है सातों जो नोट है इसका, वो नोट का आपको एकदम पूरा मेमोराइज कर लेना होगा d major scale में अगर आप कोई आ, melody बनाना चाहते हैं। इसमें दो शार्प लगता है, एक F sharp and C sharp. यहाँ पर जो तीनों कॉर्ड यूज़ होगा वो तीनों कॉर्ड है d major, ए मेजर और जी मेजर। d major में जो तीनों नोट्स यूज़ होगा वो है D, F sharp, A. A major में यूज़ होगा ए, सी शार्प, ई और जी मेजर में यूज़ होगा जी, बी, डी। और बी माइनर, इसके साथ अगर कोई माइनर कॉर्ड लगेगा तो वो है बी माइनर। ई माइनर और एफ शार्प माइनर भी लग सकता है, ये डिपेंड करेगा गाने के मूड के ऊपर।